सो हेलो दोस्तों, I hope कि मैं दिखाई सुनाई दे रहा हूँ। दिखाई तो खैर नहीं दे रहा हूँ लेकिन सुनाई जरूर दे रहा हूँ। तो आप सभी का स्वागत है StudyGlows के ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं मानस मिश्रा एक बार फिर से आपके सामने आ गया हूँ और आज मैं आप लोगों को कुछ पढ़ाने वाला नहीं हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ऐसा टर्म बताऊंगा, कुछ ऐसी बातें मैं आप लोगों से करूंगा जो मैंने भी एक्सपीरियंस करी थी अपने समय में, लेकिन उससे मैंने बहुत जल्दी ओवरकम कर लिया था। और एक बात और मेरी हमेशा ध्यान में रखना कि समस्याएं देखो सबके साथ आती हैं, है ना। अगर आप यहाँ पे टॉपिक पढ़ोगे ना, वे कारण जो परीक्षाओं में आपकी सफलता को प्रभावित करते हैं, और ये पॉजिटिव वे में तो नहीं करते हैं, नेगेटिव वे में करते हैं, है ना। तो समस्याएं जो हैं वो सबके साथ आती हैं, फेलियर सबको बर्दाश्त करना पड़ता है, लेकिन उसके बाद जो उठ करके खड़ा हो जाए, समझ लेना असली दमदार आदमी वही है और वही जीवन में कुछ करेगा, ठीक है। ये बड़े-बड़े जो आपने देखे होंगे ना हिस्टोरिक टाइम में युद्ध होते थे, है ना, उस समय टेंशन राजा <clears throat> सेना सबको होती थी, नॉर्मल जनता को ज्यादा टेंशन नहीं हुआ करती थी। कुछ कुछ समय ऐसा आया कि भाई जब अटैक्स होने लगे ट्राइबल्स के, तब जनता भी परेशान होने लगी। तो अगर आप मेरी एक बात जरा शांति से बैठ करके नोटिस करना, इस दुनिया में सुखी कोई नहीं। अगर वो गृहस्थ जीवन में है, अगर वो एम्बिशियस है, तो वो टेंशन फ्री जीवन नहीं जी रहा है। ये नहीं कि वो नदी किनारे बैठा है आराम से, बिल्कुल हैट हैट लगा करके, बदन पे तेल लगा करके धूप सेक रहा है मगरमच्छ की तरह, और कह रहा कोई टेंशन नहीं जीवन में, जीवन बहुत आनंदमयी है। ऐसा नहीं है, ठीक है। जीवन में कठिनाइयां, जीवन में परेशानियां सबको फेस करनी पड़ती हैं और उन्हीं कठिनाइयों, उन्हीं परेशानियों में छुपे होते हैं अवसर, जिनको यदि आपने पहचान लिया अपनी बुद्धि लगा करके, दूसरे की बुद्धि से यहाँ कुछ नहीं होता, जिनको अगर आपने पहचान लिया अपनी बुद्धि लगा करके, तो ये मान करके चलना कि तुमको सफल होने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, समझे। और पीटर बर्क ने एक बात कही है कि तुम्हारी और तुम्हारी सफलताओं के बीच में महज एक शख्स खड़ा, वो तुम खुद हो। न यकीन हो तो आईने में देख लो। समझ में आई बात? आईने के उस पार तुम्हारी सफलता है, बीच में तुम हो, इधर तुम्हारा शांत या अशांत चित्त है, ठीक। तो खैर अब इस चीजों को ना मैं बहुत ज्यादा फिलोसफिकल वे में नहीं बताऊंगा, नॉर्मल तरीके से बताऊंगा, इंसानों की तरह समझाऊंगा। उम्मीद करूंगा कि तुम्हें सारी बातें बिल्कुल क्लियरली समझ में आए और जो भी मैं तुम्हें आज के लेक्चर में बताऊंगा ना, उनको ध्यान से सुनना और कोशिश ये करना कि जो मैं बता रहा हूं क्या वो सही है या नहीं। हंड्रेड एंड टेन परसेंट वो सही निकलेगा। ओवरकम कैसे करना ये तुमको पता है, ये मैं नहीं बता सकता। हर इंसान अपनी अलग-अलग परिस्थितियों में चलता है। बहुत सारे सवाल मेरे पास आते हैं कि सर जब मैं पढ़ने बैठता हूं तो घर वाले परेशान करते हैं, कोई ना कोई काम बता देते हैं, मेरा घर छोटा है और सिर्फ़ जितना भी पढ़ लो सिलेक्शन नहीं होता तो घर वाले भी सीरियसली नहीं लेते हैं। ये समस्या है भैया, ये जीवन है, नर्क है ये। समझ आई बात? कहा गया है ना भगवत गीता में कि स्वर्ग और नर्क यहीं पर है, ऊपर जो है सो है, वो बाद में है, ठीक है? तो ये मान करके चलना कि जीवन तो दुख से भरा पड़ा हुआ है, आगे और दुख आएँगे, अगर इन दुखों को लेकर के तुम चुपचाप बैठ गए तो फिर आगे यातना ही यातना है, वो तो सहना पड़ेगा। कर्म योग के चक्कर में पड़े हो तो जीना तो पड़ेगा और रहना पड़ेगा, रहना है तो सहना पड़ेगा, बात खत्म। तो इसका मतलब ये नहीं है कि पता चला तुम सल्फास की पुड़िया फाक लो और बहुत हुआ ना, बुज़दिल नहीं बनो। एक छोटे से एग्ज़ाम के लिए टारगेट कर रहे हो यार, देखो <clears throat> चैलेंजेस आते हैं। अगर आपको सारी चीज़ें पकी पकाई मिल जाएँ तब भी चैलेंजेस आएँगे, मन नहीं करेगा पढ़ाई में, है ना? अभी तो गर्मी बहुत है, खैर अभी तो ठंड का समय, लेकिन मई जून में लोग कहते हैं गर्मी बहुत है। अब एसी दे दो तो कहते हैं पढ़ने मन नहीं लगता, नींद आती है। तो ये तो भाई देखो, तुम्हारा मन है, ये घोड़े की तरह है, अगर इसकी लगाम तुम्हारे हाथ में नहीं है तो ये विपरीत दिशा में तुमको ऐसा लेकर के भागेगा कि ट्रैक छोड़ो, तुम्हारी दुनिया ही कुछ और हो जाएगी। समझ आई बात? तो हमेशा ध्यान में रखना, चीज़ें बुरी नहीं होती, उनका उपयोग करने का तरीका आपको बताता है कि वो चीज़ें बुरी हैं या अच्छी हैं, है ना? क्योंकि ड्रग्स अगर खराब है तो फिर दवाइयाँ उससे ज़्यादा खराब है, लेकिन वही दवाइयाँ किसी की जान बचाती हैं और ड्रग्स लोगों को जहाँ ऐसे हालत पे ले आती हैं कि आप तो देखते ही रहते हो। ठीक है, बहुत सारे केसेस एंड कांड होते हैं, चलो हम अपने उस पर ऊपर आते हैं। तो आज हम बात करेंगे उन कारणों की जो परीक्षाओं में आपकी सफलता को हमेशा प्रभावित करते हैं। सबसे पहले जो लोग मक्कार हैं <clears throat> या जो लोग कहते हैं कि मैं तीन घंटे पढ़ूँगा इससे ज्यादा नहीं पढ़ूंगा, कृपया करके वो ये वीडियो ना देखें, क्योंकि अथाह मेहनत आपको करनी है यहाँ पर। मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता, और अगर होता है तो वो किसी काम का नहीं होता। समझ आई बात? किस्मत का एक समय तक खा सकते हो, उसके बाद टैलेंट ही काम आता है और कुछ नहीं काम आता है। और बड़े-बड़े लोग जो अपनी किस्मत का खा रहे हैं, जाकर के उनका हार्डवर्क देखो, अपने टैलेंट को इस कदर उन्होंने चमकाया है कि आज उन्हीं की चमक से, उसी टैलेंट की चमक से उनका नाम चमकता है पूरे विश्व में। चाहे वो कोई भी हो, मेसी हो और रोनाल्डो हो, अपने सचिन तेंदुलकर हो, कुछ भी हो, तुम किसी को भी अगर कोई तुम पसंद हो ना पसंद हो, तुम्हारे व्यक्तिगत विचार हो सकते हैं, लेकिन आप उसकी मेहनत को नहीं चैलेंज कर सकते हो, चाहे कोई भी हो वो। ठीक है, हमारे प्राइम मिनिस्टर से कई लोग नाराज हैं तो कई लोग खुश हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते हो कि वो किस्मत का खा रहे हैं। आप उनकी मेहनत एक बार देखिए जाकर के, आप खैर आप जाकर के तो नहीं देख सकते हो, लेकिन वॉरेन बफे को 84 इयर्स लग गए बिलियनियर बनने में। कितना पेशेंस, कितना संयम, मार्केट का उतार चढ़ाव, सब कुछ उन्होंने देखा। एक किताब है साइकोलॉजी ऑफ मनी, अब तो ऑडियो बुक उसकी यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है। शुरुआत के तीन चैप्टर पढ़ना, तुमको समझ में आ जाएगा कि यार तुमको पता है जीवन में इंसान इंसान नहीं, सोच सोच बहुत मैटर करती है। एक सोच एक इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है और वही सोच एक इंसान को कहाँ से कहाँ ला करके खड़ा कर देती है, इसका कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो किस्मत एक कैटलिस्ट का काम तो कर सकता है, मैं मानता हूँ, लेकिन अगर आप अपने आप को रगड़ नहीं रहे हो, अगर आप अपने टैलेंट को चमका नहीं रहे हो, अगर आप मेहनत करने से डर रहे हो, अगर आपको लग रहा है कि नहीं हम इतनी मेहनत करते हैं उसके बाद भी कुछ नहीं मिलता है, मानते हैं कई लोगों के साथ होता है, बहुत मेहनत करते हैं उनको कुछ नहीं वैसा मिलता है। लॉ ऑफ कर्मा पे विश्वास रखो। डिलेड ग्रेटिफिकेशन, नेल्सन मंडेला कहानी जरूर पढ़ना, ब्लॉग है, फ्री में अवेलेबल है। थोड़ा टाइम निकालो यार, पढ़ो इधर उधर, थोड़ा कहीं चले गए चाय पीने, ये करने वो करने, थोड़ा टाइम निकाल करके जरा पढ़ा करो लोगों को। तुमसे दस गुना ज्यादा लोगों ने झेला है और उनके डिलेड ग्रेटिफिकेशन ने जब उनको चीजें देना शुरू करी है ना, तो इतनी दी हैं, इतनी दी हैं, इतनी दी हैं कि समेट नहीं पाए वो लोग। लेकिन अगेन मेहनत, तो कर्मा पे विश्वास रखो, कर्म पर विश्वास रखो, कर्म योग जरूर पढ़ो, गीता का अध्याय, ठीक है, कर्म योग पढ़ लो, थोड़ा टाइम निकाल भक्ति योग भी पढ़ लेना, तुमको बहुत कुछ समझ में आएगा, अपने जीवन को तुम जानना शुरू कर दोगे। ये सब चीजें बोरिंग नहीं, बोरिंग वो है जो तुम करते हो, मोबाइल पे गेम खेल लेना, ये कर लेना, ये ये किसी काम नहीं आते हैं, शॉर्टकट ढूंढना, है ना, और बहुत सारी चीजें यार। अभी मैं बोलना शुरू कर दूं मैं बोलता ही जाऊंगा, तो इसलिए मैं सीधे पॉइंट बना करके ही लाया हूं, पॉइंट के ऊपर ही बात करूंगा। उससे पहले आप लोगों को बता दूं कि ह्यूज दिवाली ऑफर चल रहा है, तीस परसेंट डिस्काउंट है सभी Courses पर, Roshni R O S H N I code है, ठीक है। और बैंकिंग के भी Courses आ चुके हैं, एक नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रहा होगा ये वाला, और इस पर चाहे तो आप कॉल करके सारी डिटेल आप ले सकते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं अपने कुछ पॉइंट्स के ऊपर जो मैंने बनाया, जो मुझे लगता था कि ये एक आ, इंसान के छात्र जीवन में ये समस्याएं रहती ही रहती हैं, चाहे जो कर लो। पहली समस्या आपकी रहती है भय, फियर। किस चीज का भय, किस चीज का फियर? तो भय पता है किस चीज का रहता है? भय इस चीज का रहता है कि यार अगर ये ना मिला तो मेरे जीवन में बचेगा क्या। तुम लोग नहीं सोचते, कुछ लोग सोचते हैं यार बीए करा है, बीकॉम करा है, नौकरी मिलनी नहीं है, जो मिलनी वो करनी नहीं है, सरकार ने भी नौकरी अगर नहीं दी, सरकारी नौकरी नहीं मिली, बाप के पास पैसा है नहीं, घर जायदाद इतनी बड़ी नहीं है, मेरा होगा क्या जीवन में। अब तुम्हें पता है दस साल बाद क्या होगा उसकी टेंशन में तुम अपने इधर के तीन साल बर्बाद कर रहे हो। और ये इधर के तीन साल इतने प्रोडक्टिव है तुम्हारे जीवन में कि तुम अगर इसमें जम के मेहनत कर डालो तो आने वाले दस साल छोड़ो, दस पीढ़ी का तुम उद्धार कर दो अपने। समझ रहे हो? ये फियर तुम्हें कितना महंगा पड़ रहा है। और अगर तुम इसी फियर का तुमने साथ नहीं छोड़ा, इसी डर में अगर तुम रहे, तो ये मान करके चलना जितना तुम अभी अपनी कल्पना में सोच रहे हो ना आने वाला समय भयावह होगा, उससे पंद्रह गुना ज्यादा होगा। तो डरना छोड़ो। अब डर कैसे छूटता है, सबसे बड़ी बात यह है, डर छूटता है जब आप सच्चे हो। अब सच्चे का मतलब ये नहीं है कि आप सबसे सच बोलो, सच्चे का मतलब यह है कि देखो, हर इंसान को पता है कि बिना मरे स्वर्ग नहीं मिलता, है ना? मतलब बिना पढ़े सिलेक्शन होता नहीं। पढ़ने के लिए आपने एक टाइम निर्धारित किया कि हमें आठ घंटा पढ़ना है। एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ, चलो छह घंटा मान लेते हैं, आपको छह घंटा पढ़ना है। अगर ये छह घंटा आपने पढ़ लिया, मैं कसम खा कह रहा हूँ, उस दिन तो तुम नहीं डरोगे, चाहे जो हो जाए। डरते तुम पता है कब हो? जब तुम काम चोरी करते हो, जब मक्कारी करते हो, जब लगता है अरे आज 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 सुबह नहीं उठेंगे, देख रहे हो मौसम कैसा है, इतनी बढ़िया, हल्का सा पैर बाहर निकालते हो ना कंबल करे, रे, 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 फिर अंदर ले लेते हो, ये तो बहुत यार ठंडा है, आज कैसे क्या होगा। तो जिस दिन आप आलस की चपेट में आते हो, जिस दिन आप आ, क्या कहते हैं मक्कारी करते हो, बुरा मत मानना, जिस दिन आप काम चोरी करते हो, उस दिन आप अपने दिन का पूरी दिनचर्या आपकी अव्यवस्थित होती है और भय, फियर आपके मन में प्रवेश करता है। क्यों प्रवेश करता है? भय उन्हीं लोगों के साथ रहता है जो कमजोर होते हैं। कमजोर वही होते हैं जो झूठे होते हैं, क्योंकि उनको पता है अंदर खुद को तो बेवकूफ नहीं बना सकते ना। भाई आप लगातार अपने टारगेट को एक हफ्ता पूरा करो, संडे देखना खुल करके आप एंजॉय करोगे ना, आपको डर लगेगा। जब आप बिल्कुल कॉन्फिडेंट हो गए तो आपके इर्द गिर्द वाली जितनी भी नेगेटिव एनर्जीज होंगी वो भी समझ लो फूक जाएँगी एक तरीके से, आपके पास नहीं होंगी। आपने देखा ना कुछ लोग बहुत प्रसन्न रहते हैं, क्यों रहते हैं? उनको पता है ना उनको क्या करना है, वो कर लेते हैं, उसके बाद वो काम करते हैं। भैया मैनेजमेंट सीखो, इसके लिए एमबीए नहीं करना होता है, इसके लिए दिमाग खोल के चलना होता है और अपनी हैसियत के हिसाब से सारे काम करे जाते हैं दुनिया में। ये बात ध्यान रखना, ये मैंने नहीं कहा, ये चाणक्य ने कहा है। एक कहावत है ना, पाए पांव उतने फैलाओ जितनी लंबी चादर हो। तो समझ आई बात? अय्याशी उतनी ही करिए जितनी आप अफोर्ड कर पाए इस समय में, और अपने करियर को ताक पे रख करके तो कतई मत करिए, ठीक। दूसरा आता ओवर थिंकिंग। अब ये ओवर थिंकिंग क्या है? ओवर थिंकिंग ये है कि फर्जी का सोचना। फर्जी का सोचना मतलब एक नोटिफिकेशन आती नहीं है और तुम कहते हो अरे यार इसमें सीट इतनी कम है और अभी इसमें तो मैथ आ रही है, मैथ हमसे कहां हो पाएगी। <clears throat> अब तुमसे मैथ नहीं हो पाएगी, क्यों? चौदह चैप्टर तुम नहीं पढ़ पाओगे, चौदह चैप्टर के लिमिटेड अप्रोच, मैथ तो एक डेड सब्जेक्ट है ना, उसमें तो कोई नया होता ही नहीं है। भाई कॉस्ट प्राइस अगर कम है, सेलिंग प्राइस ज्यादा है, तो आज से पचहत्तर साल पहले भी उस जमाने में प्रॉफिट होता था, आज भी प्रॉफिट होता है, आज से एक हजार साल बाद भी इस केस में प्रॉफिट ही होगा, लॉस नहीं होगा। ओवर थिंकिंग नहीं करनी हमें, फालतू का नहीं सोचना है, कुछ भी नहीं सोचना। अगर आपने ठाना है, पहली बात तो एक बात बताएं, भरने से पहले सोच लो, और जब भर दिया तो अब मत सोचो, अब काम करो। एक कहावत है, गंभीर सोच अक्सर फैसले कमजोर कर देती है। तो ये गंभीर आपको नहीं सोचना, इतना ज्यादा चिंतन नहीं करना। पूरे देश की जिम्मेदारी नहीं है आपके ऊपर, ना आपके घर की जिम्मेदारी है आपके ऊपर, अपनी ही है और खुद को तुम संभाल सकते हो, इतने काबिल हो, मुझ पर इतना मालूम है मुझको, ठीक है। हर वो इंसान जो सुधरना चाहता है वो दुनिया में कुछ भी कर सकता है। मिल्खा सिंह ने कहा है hard work, patience and persistence, ये तीन चीजें अगर किसी के अंदर हैं तो वो जमीन से उठ करके आसमान छू सकता है।
ठीक है? इन तीन चीजों को, ये तीन क्वालिटीज अपने अंदर कल्टीवेट करो। हार्ड वर्क से डरो नहीं, संयम रखो। चीजें, लंबी चीजें होने में टाइम लगता है, इमारत बनने में समय लगता है, झोपड़ियाँ तुरंत बनती हैं। और persistence, continuity, law of continuity क्या कहता मैं तुम्हें छात्र जीवन के हिसाब से एक लॉ समझाता हूँ। ये मैंने पढ़ा था अपने दोस्त के एक टेबल पे आ, था, उस पे लिखा हुआ था कि एक दिन में दस घंटे पढ़ने से कुछ नहीं होगा, लेकिन डेली एक घंटा पढ़ने से बहुत कुछ होगा। लॉ ऑफ कंटिन्यूटी, निरंतरता का नियम। तीसरा हमारा पॉइंट है शॉर्टकट। शॉर्टकट में बहुत विश्वास रखते हो, ये पढ़ लें तो काम बन जाएगा, वो पढ़ लें तो काम बन जाएगा, बन जाता है काम और तुम्हारा नाम आता भी है, लेकिन लिस्ट में नहीं, लिस्ट के बाहर। समझ आई बात? ये आपका जीवन है, ये पढ़ाई आपको बहुत कुछ देगी, बदले में आपसे सिर्फ एक चीज मांगती, कंसंट्रेशन, और कुछ नहीं मांगती। और इसमें भी तुम शॉर्टकट ढूंढ रहे हो। ये निवेश है तुम्हारा तुम्हारे खुद के ऊपर। समझ में आई बात? हमेशा ध्यान में रखना, शॉर्टकट सिर्फ पतन की ओर ले जाता है, उन्नति की ओर नहीं ले जाता। तो आज से कसम खा लो कि शॉर्टकट में नहीं जाना, चीजों को डिटेल में सीखेंगे। अरे न 2021 तो 2022 में पर्चा भरेंगे, लेकिन भरेंगे एक बार में, झंडा गाड़ेंगे और सही दिशा में रखेंगे अपने आप को। चौथा आता है लैक ऑफ सेल्फ बिलीफ। तुमको खुद पर विश्वास ही नहीं है, है ही नहीं। क्यों नहीं है? मैंने बताया ना तुमको, फियर है तुम्हारे अंदर। क्यों फियर है? सच्चाई का सामना तुम्हें करना नहीं है। अपने बनाए हुए टारगेट तुम्हें पूरे करने नहीं। पहली बात तो हैसियत में रह के टारगेट बनाने चाहिए। कभी जिंदगी में आपने एक घंटा कभी शिद्दत से पढ़ा नहीं और अगले दिन टाइम टेबल दिखा रहा है कि आपको दस घंटे पढ़ने, कहाँ से पढ़ पाओगे? डेढ़ घंटे का बनाओ, दो घंटे का बनाओ, पोमोडोरो टेक्निक लगाओ। अरे बहुत सारी चीजें अपने मन के साथ खेलने के लिए ना, बहुत सारी चीजें हैं। समय समय पढ़ने पे तो मैं ही तुमको बताऊँगा। ऐसी ऐसी टेक्निक है ना कि बोरिंग, जो बोरिंग सब्जेक्ट को भी इंटरेस्टिंग बना करके मैं पढ़ा दूँ तुम्हें और मजा आ जाए तुम्हें। समझ में आई बात? तो जीवन में अगर कोई लक्ष्य आपको पाना है तो बाई हुक और बाई क्रुक आपको उसको कहीं ना कहीं हैंडल करना ही पड़ेगा। पांचवा पॉइंट हमारा आता है कंपैरिजन। कंपेयर बहुत करते हैं लोगों से अपने आप कि सामने वाले लड़के ने तो ये कर दिया, सामने वाले लड़के, अबे सामने वाले लड़के ने जो जब किया तो किया, हमारे दूर के चाचा ट्रक से भिड़ गए थे, नहीं मरे, तो क्या हम भी भिड़ जाएँ जा करके? क्यों? मेरा एक फ्रेंड है, उसका मेटाबॉलिज्म बहुत अच्छा है, वाकई मानना पड़ेगा। आए दिन मुझको जंक फूड खाते हुए दिखता है, लेकिन आप उसकी बॉडी देख करके बता नहीं सकते कि बंदा जंक फूड खाता है। तो क्या उसके कंपैरिजन में मैं भी ये काम करना शुरू कर दूँ, अपनी बॉडी के साथ खिलवाड़ करना शुरू कर दूँ, अनशन चीजें खाना शुरू कर दूँ? क्यों? सामने वाला, याद रखना, कंपैरिजन सबसे खराब चीज होती है आपके लॉजिक में। आपको लॉजिक में कभी भी कंपैरिजन का, मैंने लॉजिकल रीजनिंग पढ़ाई है ना, बोला था ना कंपैरिजन नेवर अलाउड, ये वही चीज है। कंपेयर करना छोड़ो, खुद को दूसरों से कंपेयर करना छोड़ो, दूसरों को खुद से कंपेयर करना छोड़ो। हमें किसी को किसी से कंपेयर करना नहीं। जब ईश्वर ने हमको नहीं कंपेयर किया है तो तुम कौन होते हो? जब फैक्ट्री में नहीं तुम्हारा कंपैरिजन किया गया तो क्या तुम्हारी इतनी हैसियत हो गई कि तुम यहाँ पे फैक्ट्री मतलब जब आप ऊपर बने थे <clears throat> तो क्या इतनी हैसियत हो गई आपकी कि आप यहाँ आकर के आप कंपैरिजन कंपैरिजन खेलेंगे? नहीं ना। कंपैरिजन सबसे बकवास चीज है, सबसे बेवकूफी भरी बात होती है। आपको कभी भी किसी से कंपेयर नहीं करना अगर आपको, और कभी भी आपका कंपटीशन कभी खुद से नहीं, दूसरों से नहीं होना चाहिए। जिस दिन आपने किसी को हराने के लिए कोई एक कदम बढ़ाने की सोची, ये समझ लेना कि सृष्टि आपको गिराने के लिए पूरे छह सात कदम उठा देगी उस समय। क्यों? क्योंकि आप गलत कर रहे हो, लॉ ऑफ कर्मा। तो इसलिए अगर कुछ भी करो जीवन में, पहली बात तो किसी को गिराने का मत सोचना, कभी खुद को उठाने का सोचो, जितना सोचना उतना सोचो, ईश्वर तुम्हारे साथ है, ठीक है। लेकिन दूसरों को, ये मैं एटीट्यूड में बताने वाला था तुम्हें, चलो अभी मान लो एटीट्यूड कभी ऐसा मत रखना कि सामने वाले से जलन रख रहे हो। एटीट्यूड कभी ऐसा मत रखना कि किसी से द्वेष रख रहे हो। एटीट्यूड कभी ऐसा मत रखना कि किसी की बात दिल में पकड़ करके उसको हराने के लिए तुम कोई काम कर रहे हो। कभी सफल नहीं होगे, लिख करके ले लो, और हो भी गए तो उस लाइन में बहुत आगे बढ़ नहीं पाओगे। कितना हराओगे एक इंसान को? हराना क्या बहुत बड़ी बात है? आपको पावर देते हैं, अब दस मिनट में उसको क्या नाम है झिला के रख दोगे, उसके बाद क्या करोगे? बस यही जीवन का लक्ष्य था क्या? नहीं ना। याद रखो, चाणक्य ने भी चंद्रगुप्त को ट्रेन किया था और मौर्य वंश पे उसको बैठाने के बाद अपना प्रतिशोध भूल गए थे, और उसके बाद सब कुछ उन्होंने किया था मगध के लिए। जीवन भर धनानंद से शत्रुता नहीं निभाई थी, वही साढ़े इक्कीस साल का जो समय था तो था। तो attitude, comparison, lack of self belief, shortcut, over thinking और फियर, इन सारी चीजों पर आपको काम करना, यही वो कारण है जिन पे, यही वो कारक है, सॉरी, यही वो फैक्टर्स हैं जिन पे अगर आपने अभी शिकंजा कस लिया तो ये आप पे शिकंजा नहीं कस पाएँगे। और अगर आप इन पे पहल करोगे तो ये मान करके चलना भैया कि आपको कोई हरा नहीं सकता यहाँ पर। छोटा लक्ष्य बनाया है तो छोटा पाओगे, बड़ा लक्ष्य बनाया तो बड़ा पाओगे। याद रखना, हर लक्ष्य अथाह मेहनत माँगता है। रातों रात सफलता नहीं मिलती, ना एक रात में सफलता मिलती, लेकिन हाँ वो एक रात जरूर आती जब आपको सफलता मिलती है। एक कहावत है ना कि एक दिन में नहीं होता, लेकिन हाँ एक दिन जरूर होता है। ठीक, तो इसी के साथ मैं अपनी क्लास और अपनी बात खत्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, आपने समझने का प्रयास किया होगा। वीडियो को दो तीन बार सुनना और कहीं कोई प्रॉब्लम आए तो इसी पे कमेंट करके मुझे बताना। बाय, टेक केयर। आपने मुझे अपना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।